अभी जो आसन करेंगे सिटिंग पोजीशन में, मतलब बैठ के बैठ के जो आसन किया जाता है। पहले हम लोग जो किए हैं वो स्टैंडिंग पोजीशन में किए हैं, अभी जो करेंगे sitting पोजीशन में। आप देख रहे हैं मेरे को, तो सबसे पहले मेरे को क्या करना है, दोनों पैर को सामने ऐसे करके फैलाना है एंड धीरे धीरे बायां पैर को क्या करना है ना, डान पैर में जो थाई है वहां पे लेके आना है एंड रखना है। उसके बाद अपोजिट लेग भी धीरे धीरे लेके आना है। अब देख रहे हैं मेरे को, देख रहे हैं, ऐसे करके आपको पोजीशन लेना है एंड दोनों हाथ को सामने रखना है एंड कंसंट्रेट करना है एंड क्लोज your eyes, आंख बंद होना चाहिए एंड कंसंट्रेट करना चाहिए। कितना सेकेंड ना, 15 से 30 सेकेंड तक हम फोल्ड करेंगे। इसका नाम क्या है, पद्मासन, जो sitting पोजीशन में किया जाता है। तो आप देख रहे हैं मेरे को, अब ये sitting पोजीशन में हम बैठे हुए हैं, तो 15 से 30 सेकेंड हम होल्ड करेंगे आसन। इसका फायदा क्या है ना, ये आसन करने से क्या होता है ना, एकाग्रता बढ़ते हैं एंड पॉजिटिवनेस आते हैं, काम में एकाग्रता भी बढ़ते हैं और माइंड शांत रहते हैं, मन शांत रहते हैं, बुद्धि बढ़ते हैं, शरीर स्वस्थ रहते हैं। पैर में जो घुटने का अगर प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाते हैं। जब हम लोग भोजन एंड पूजा करते हैं तो ऐसे तरह से हम लोग बैठते हैं। तो इसीलिए सबसे पहले कुछ भी आसन, योगासन करने से पहले, आसन करने से पहले मेरे को सिर्फ आसन सीखना चाहिए। जैसे ये बैठने का तरीका आप अच्छा से सुखपूर्वक बैठ सकते हैं, जो कि पद्मासन है, जिसमें हम अच्छे से सुखपूर्वक बैठ सकेंगे। उसके बाद जो प्राणायाम ध्यान आ, हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। तो सबसे पहले मेरे को आसन मतलब सुखपूर्वक आपको बैठना है, जो कि पद्मासन में हम लोग सुखपूर्वक बैठ सकते हैं। तो धीरे धीरे आपको क्या करना है, दोनों पैर को सामने रखना है एंड उसके बाद लेफ्ट ले लेके आना है। अपोजिट जो लेग है उसका थाई के ऊपर, चंग के ऊपर लेके आना है एंड अपोजिट ऐसे तरह से राइट लेग भी लेफ्ट लेग के ऊपर लेके, थाई के ऊपर लेके आना है। एंड उसके बाद हाथ सामने रखिए, concentrate, body will be straight and then close your eyes, आपका आंख बंद होना चाहिए। इसको पद्मासन कहते हैं। तो पद्मासन करने से क्या होता है ना, हम लोग का एकाग्रता बढ़ते हैं, पॉजिटिवनेस आते हैं, बुद्धि बढ़ते हैं, स्मरण शक्ति बढ़ जाते हैं, शरीर स्वस्थ रहते हैं, स्पाइनल कॉर्ड मतलब मेरुदंड भी आ, फिट रहते हैं। एंड पूजा पाठ एंड भजन के लिए ये आसन बहुत ही आवश्यक है। जब हम लोग खाते हैं तो ऐसे हम लोग बैठते हैं। जिसका घुटने में प्रॉब्लम है तो ये आसन कृपया ना करें। धीरे धीरे आप लेग क्या करना है, सामने लेके जाना है, देन अपोजिट लेग भी ऐसे लेके जाना है। अब देख रहे हैं तो और एक बार हम दिखा रहे हैं आपको ना, लेफ्ट लेग को लेके आंख के ऊपर रखना है, थाई के ऊपर अपोजिट लेग, एंड उसके बाद भी आपको दूसरा लेग लेके आना है। आप देख रहे हैं मेरे को। एंड उसके बाद हाथ सामने रखिए एंड कंसंट्रेट कीजिए एक बिंदु का ऊपर एंड आंख बंद कीजिए। Concentrate your mind and body. Now fold 15 से 30 सेकेंड। ये हो गया आपका पद्मासन। उसके बाद क्या है, धीरे धीरे आप जबरदस्ती नहीं करना चाहिए एंड आपको थोड़ा सा बेंट हो जाए, रिलैक्स कर लीजिए। उसके बाद आपका जो आसन है उसका नाम वज्रासन। वज्रासन हम लोग जानते हैं, वज्रासन इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम लोग जानते हैं योगा प्रैक्टिस का actually time early morning ideal time, लेकिन खाना खाने के बाद भी कुछ जो आसन किया जाता है उसको बोलते हैं क्या, वज्रासन भी हम लोग खाना खाने के बाद 10-15 सेकेंड अगर करेंगे तो हम लोग को जो खाना जल्दी पक जाते हैं, मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा तरह से रहते हैं। तो देखते हैं पैर को ऐसे जैसे हम किए थे अभी सामने रखना है पैर को एंड लेफ्ट लेग को बेंड करके आपको पीछे लेके जाना है एंड इरी का ऊपर बॉडी को रखना है एंड अपोजिट लेग भी लेके इसे करके रखना है। आप देख रहे हैं। एंड आपका जो घुटने का ऊपर दोनों हाथ रखना है एंड आंख आप बंद कर सकते हैं एंड नोज, नोज को टिप ऑफ नोज को भी देख सकते हैं एंड कंसंट्रेट करना है। ये ऑल्सो मेडिटेशन आसन। 15 सेकेंड 30 सेकेंड आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। तो ये करने से क्या होता है हमारा ना, हमारा जो डाइजेस्टिव जो सिस्टम है वो बहुत अच्छा रहते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा रहता है, खाना जल्दी पाक जाते हैं। तो पंद्रह, पंद्रह से थर्टीन सेकेंड, पंद्रह, पंद्रह सेकेंड से थर्टी, मतलब 15 सेकेंड से 30 सेकेंड अगर हम प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही इम्प्रूव होता है, बहुत लाभदायक होता है ये वज्रासन। हम धीरे धीरे फिर अपोजिट लेग में शिफ्ट हो जाएंगे एंड पैर को लेके जाइए एंड अपोजिट लेग भी थोड़ा रिलैक्स करना है। ये हो गया आपका वज्रासन। अब देख रहे हैं वज्रासन, तो आपका एड़ी के ऊपर, दोनों एड़ी के पीछे लेके जाना है, कूल्हे के नीचे रखना है और उसके ऊपर बैठ जाना है। उसके बाद जो आसन है भद्रासन, तो दोनों पैर को फिर हम सामने रखते हैं एंड धीरे धीरे दोनों पैर को ऐसे करके रखना है। दोनों जो पैर को ऐसे आपको मोड़ना है, इसको हम भद्रासन कहते हैं। बहुत ही विश्राम पोजीशन का आसन है, विराम आसन इसको कहा जाता है। भद्रासन जो सिटिंग पोजीशन में किया जाता है। आप देख रहे हैं विराम आसन, आंख आंख को बंद कीजिए करके 15 से 13 सेकेंड होल्ड कीजिए। ऐसे क्या होता है ना, हम लोग को जो मस्तिष्क स्थिर हो जाते हैं और जो प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए, जो प्रेग्नेंट महिला के लिए ये भद्रासन बहुत ही जरूरी है, वो भी ये आसन कर सकते हैं, जो कि बहुत ही लाभदायक है। और क्या है ना, जो फिजिकल स्वास्थ्य, फिजिकल और मेंटल स्वास्थ्य रखने के लिए ये आसन बहुत ही आवश्यक है। जिसका घुटने में दर्द है, जिसका कुछ बीमारी है थाई मसल में, तो वो कृपया ना करें। तो ये हो गया आपका भद्रासन। फिर धीरे धीरे आप लेके जाइए मेन पोजीशन में। तो ये हो गया आपका भद्रासन। और एक बार हम दिखा रहा है, दोनों पैर को सामने रखना है एंड धीरे धीरे क्या करना है, दोनों पैर को लेके आना है एंड ऐसे पोजीशन में बैठना है। तो कम मतलब सिस्टमेटिकल वैसे धीरे धीरे लेके आना। पहले हम लेफ्ट लेग लेके आएंगे, उसके बाद राइट लेग, then दोनों पैर को ऐसे करके पकड़ना है एंड क्या करना है, आंख बंद करना है, कंसंट्रेट करना है। तो ये ऑल्सो मेडिटेशन आसन है, ये बहुत ही आरामदायक आसन। विश्राम पोजीशन सुखपूर्वक हम लोग बैठते हैं ये आसन पोजीशन में, बहुत ही आराम लगता है। तो ये प्रेग्नेंट मतलब महिला के लिए बहुत ही जरूरी है। वो एंड जिसका इसमें क्या होता है, घुटनी का, घुटनी का दृढ़ होता है, मतलब मजबूत होता है एंड मांसपेशी भी दृढ़ होता है, पैर का स्ट्रांग बनता है। जिसका घुटनी में प्रॉब्लम है, पैर में प्रॉब्लम है, एड़ी में प्रॉब्लम है, कृपया वो ना करें। फिर हम लोग धीरे धीरे लेके जाते हैं पैर को। एंड उसके बाद जो आसन है ये हो गया आपका सिटिंग पोजीशन का आसन। तो पहले जो किए हैं हम पद्मासन एंड उसके बाद जो किए हैं वज्रासन, उसके बाद भद्रासन, भद्रासन, वज्रासन एंड पद्मासन, ये सिटिंग पोजीशन का आसन है। एंड उसके बाद जो हम करेंगे उष्ट्रासन। धीरे धीरे आपको सामने लेके जाना है एंड लेफ्ट लेग बेंट करके एड़ी के ऊपर बैठ जाना है। जैसे हम लोग वज्रासन में बैठते हैं बैठ जाना है। उसके बाद क्या करना है ना, अर्धो उष्ठासन हम लोग करेंगे। अब देख रहे हैं, ये हो गया आपका उष्ठासन। उष्ठासन करने से हम लोग का क्या होता है ना, हम लोग का जो सांस लेने का भी अब फिर धीरे धीरे आपको बैठ जाना है। तो पहले हम क्या किए थे, जो वज्रासन में हम बैठ गए थे, उसके बाद वज्रासन में आप बैठ जाइए। उसके बाद क्या करना है, एड़ी को टच करके धीरे धीरे सांस लेते हुए, ये हो गया आपका उष्ठासन। उष्ठासन करने से हम लोग को क्या फायदा होता है ना, हम लोग को जो एड़ी का भी स्ट्रांग बनते हैं, मेरुदंड भी लचीला बनते हैं, और क्या होता है हम लोग को सांस का क्षमता भी बढ़ जाते हैं। जिसका पेट में प्रॉब्लम है, स्ट्रीच है, कृपया वो ना करें। हम घुटने में किसी का प्रॉब्लम है, एड़ी में प्रॉब्लम है, वो कृपया ये आसन ना करें। ये सिटिंग पोजीशन का आसन हो गया। नेक्स्ट हम लोग जाएंगे लाइंग पोजीशन में।